इस वक्त यू इस वक्त यूपी से लेकर दिल्ली की राजनीति गरमाई हुई है। सांसद बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर ऐसे गंभीर गंभीर आरोप लगे जिसको लेकर आज चर्चा खूब तेज है। लेकिन आइए जानते हैं ये मामला कैसे शुरू हुआ और अब तक इसमें अपडेट क्या है। दरअसल 18 तारीख को, 18 जनवरी को दिल्ली के जंतर मंतर पर कुछ रेसलर्स बैठ जाते हैं धरने पर, और वो कुछ रेसलर्स ऐसे वैसे रेसलर्स नहीं है बल्कि ओलंपिक और कॉमनवेल्थ गेम्स में मेडल जीतने वाले नामी रेसलर्स हैं जो कि बैठ जाते हैं धरने पर। और उनका आरोप जो है वो ये होता है कि कुश्ती महासंघ के जो अध्यक्ष हैं बृजभूषण शरण सिंह, जो कि यूपी के गोंडा से सांसद है कैसरगंज से, वो जो है उनके ऊपर यौन शोषण और तमाम गंभीर आरोप जो है लगाए जाते हैं। इस आरोप के बाद खलबली मच जाती है, लगातार जो है चर्चा और तेज हो जाती है। जब इसी बात को लेकर बृजभूषण शरण सिंह से बात की जाती है तो उस दौरान यानी 18 जनवरी की शाम को वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहते हैं कि भाई जितने भी आरोप मुझ पर लग रहे हैं ये बिल्कुल गलत आरोप है, ये किसी पूंजीवादी की वजह से जो है ये मुद्दा बेफिजूल में उठाया जा रहा है। लेकिन अगले दिन यानी 19 जनवरी को यह धरना दोबारा कायम रहता है और इसमें विनेश फोगाट गंभीर आरोप लगाती हैं। वो कहती हैं कि इस दौरान, मतलब जब धरने पर बैठे थे तो उस दौरान कुछ रेसलर्स ऐसे भी महिला रेसलर्स थे जिनके साथ इस तरह के यौन शोषण किए गए थे। न केवल महिला खिलाड़ियों के साथ बल्कि उन खिलाड़ियों की जो महिला कोचेज हैं उनके साथ भी यौन शोषण किया गया है। अध्यक्ष के निगरानी में जो कोचेस थे, उनके फेवरेट कोचेस थे, उनके ऊपर भी गंभीर आरोप लगे हैं। तब तक देश भर में इस बात की चर्चा तेज हो गई। उत्तर प्रदेश में भी खास तौर पर गोंडा से लेकर आसपास के जो इलाके हैं उनमें भी चर्चा होगी और जो खेल प्रेमी हैं उन्होंने आवाज़ बुलंद करनी शुरू की। और देखते ही देखते 19 जनवरी यानी कल जो है यहाँ पर तमाम जो खिलाड़ी हैं, चाहे वो रेसलिंग से जुड़े हों, चाहे वॉलीबॉल से जुड़े हों, चाहे पुराने कोचेज हों, सभी यहाँ जंतर मंतर दिल्ली में पहुंचते हैं और उनके धरने का सपोर्ट करते हैं कि ये जो बात है, ये जो यौन शोषण के आरोप है, ये ऐसे वैसे आरोप नहीं है, बहुत गंभीर आरोप जो है वो बीजेपी के सांसद के ऊपर, बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर जो है ये यौन शोषण के आरोप लग रहे हैं, जो कि आम बात नहीं है। जब देश भर में ये चर्चा तेज हुई तो उसके बाद खेल मंत्रालय ने भी इसमें सख्त अपनाया। उन्होंने बहत्तर घंटे का समय दिया कि अध्यक्ष और उनकी जो कमेटी है, जो उनका जो आ, कुश्ती महासंघ है, वो बहत्तर घंटे के अंदर इन यौन शोषण जैसे आरोपों पर जवाब दाखिल करे अपना। लेकिन इसी बीच anurag thakur कल यानी 19 जनवरी को उन्हें यानी खिलाड़ियों को जंतर मंतर पर जो बैठे थे उनको डिनर के लिए बुलाते हैं। 10 बजे का समय रहता है, खिलाड़ी यहाँ से 10 बजे जाते हैं, वहाँ पर डिनर करते हैं और डिनर करने के बाद लगभग एक बजकर पैंतालीस मिनट तक ये मीटिंग चल रही होती है। मीटिंग में anurag thakur कोशिश करते हैं कि बात जो है वो सुनी जाए, किस तरह से इसको सॉल्व किया जाए, लेकिन बात बन नहीं पाती क्योंकि खिलाड़ी अड़े हैं उनके जो अध्यक्ष हैं कुश्ती महासंघ के बृजभूषण शरण सिंह, उनके इस्तीफे को लेकर। लेकिन यहाँ पर बात बन नहीं पाई। लेकिन फिर भी अगले दिन यानी आज 20 जनवरी को anurag thakur ने दोबारा उन्हें ब्रेकफास्ट पे बुलाया, दोबारा एक मीटिंग जो है रखी गई जिसपे बातचीत की जाए ताकि इस मामले को कैसे सॉल्व किया जाए, क्या इसके लिए कमेटी का गठन करना चाहिए जो इस पर जांच कर सके। लेकिन फिर भी आज जो है खिलाड़ी anurag thakur के बुलाने पर उनके घर पर नहीं आए। आज खिलाड़ी जंतर मंतर पर 10 बजे से अपना धरना कंटिन्यू कर रहे हैं, वहाँ लोग अभी भी पहुँच रहे हैं। तो ये तमाम अपडेट्स हैं जो कि अभी तक इस मामले में पूरा हुआ है, लेकिन इसकी चर्चा जो है वो बहुत तेज़ है। देश भर में इसकी चर्चा की जा रही है। सांसद बृजभूषण शरण सिंह के इस्तीफे को लेकर जो है चर्चा बहुत तेज है। तो बाकी तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए UP Tak के साथ। मैं गौरव कुमार पांडे, कैमरामैन सिद्धार्थ के साथ। नमस्कार।